जब इस सीरीज का सीजन वन आया था तो जब मैंने उसका Review किया था तो उस वीडियो के ऊपर लाइक से ज्यादा डिसलाइक थे और जितने भी कमेंट थे उसमें ज्यादातर गालियां थी। और अभी भी वही सिचुएशन बनने वाली है इसके सीजन टू के अंदर। अगर आप लोग इसका सीजन वन देखते हो बिना बायस हुए किसी के भी, हाँ तुम फैन नहीं हुए, तो तुम देखना कि जो मैंने उस वीडियो में बोला था मैंने कोई गलत बात नहीं की थी। और ऑब्वियसली आज जो मैं बोलने वाला हूं इस वीडियो के अंदर, बहुत सारे लोग अगर फैन आएंगे जिस इंसान के भी मैं बात करूंगा तो अगर वो आएंगे तो वही बायस होंगे, वो कहेंगे यार तुझे पता नहीं कुछ भी, और वही गालियां लिख के जाएंगे। देखो यार मैं इन लोगों का तो कुछ इलाज कर नहीं सकता, बट फिर भी एक सलाह दूंगा यार, फैन बनने से पहले एटलीस्ट उसको उसका काम देखो यार कि वो अच्छा कर रहा है तो बेशक उसको सराहो कि हाँ यार उसने अच्छा काम किया है, प्रशंसा बनती है वहां पे। लेकिन अगर किसी ने अगर गलत काम किया है, उसका काम खराब है, तो बेशक वहां पर उसका क्रिटिसाइज होगा और ये कोई गलत चीज नहीं है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा Who's Your Daddy season two के बारे में, जिसे Alt Balaji के ऊपर रिलीज किया गया। टोटल इसके अंदर ग्यारह एपिसोड है। अब इस सीरीज की कहानी के बारे में बता देता हूं। एक अनाथ बच्चा होता है, अनाथ बच्चा के अनाथ लड़का होता है जिसका नाम होता है सुसु। हाँ तुम इसके नाम को, इसके नाम का जो मतलब है किसी और तरीके से भी निकाल सकते हो। ये लड़का कमाने के लिए डिलीवरी करता है, पिज्जा की डिलीवरी करता है और एक पार्लर के अंदर, मसाज पार्लर के अंदर औरतों की मसाज भी करता है और रात को क्या है वो स्ट्रिप डांस भी करता है होटल के अंदर। अब इसको ऐसे समझो कि जो औरतें होती हैं वो सेक्स की भूखी होती हैं, उनके बीच में जाकर ये नंगा होकर नाचता है और साथ ही साथ ये पढ़ाई भी कर रहा है। अब पढ़ाई का जो कॉन्सेप्ट मुझे लगता है इन्होंने धक्के से घुसेड़ रखा है इसके अंदर, क्योंकि इन्होंने लगता है कि बैग टांग के इन बच्चों की, चलो भैया तुम बैग टांग लो और सिर्फ सिर्फ कॉलेज के बाहर बाहर चक्कर लगा दो, तुम्हें कोई क्लास क्लोज नहीं दिखानी, और ऐसा इसमें किया गया है। और जब ये कॉलेज आता है तो इसे यहाँ पर एक लड़की पसंद आती है जिसका नाम होता है सकून। अब ट्विस्ट आता है यहाँ पर जब इसके पास एक फोटो होती है, सुसु नाम के इस लड़के सुसु नाम के इस लड़के के पास एक फोटो होती है जो इसके इसको लगता है कि इसके माता पिता की, मुझे नहीं पता इसको किसने बताया कि माता पिता की इसके पास ये फोटो कहां से आई, अच्छी क्वालिटी में फोटो थी, मुझे नहीं पता इसके पास कहां से आई, कोई भी इसमें लॉजिक लॉजिक चलो ठीक है लॉजिक हमने मार दिया। फिर जब ये फोटो इसके पास होती है इसको पता चलता है कि जो सुकून के पिता हैं वही इस फोटो के अंदर है, वही आदमी जो है वो इस फोटो के अंदर है। तो यानी कि जो सुकून के पिता हैं वही इसके पिता भी निकलते हैं। अब ये दोनों निब्बा निब्बी इस कॉन्सेप्ट को और क्लियरिफाई करने के लिए, मतलब कि हाँ सचमुच में जो सुकून के पिता वो इस निब्बा मतलब कि इस सुसु के पिता हैं, तो ये निब्बा निब्बी क्या करते हैं, वो जेम्स बॉन्ड की औलाद बनकर सर्च करने निकल पड़ते हैं कि हाँ जानते तो हैं कि जानना जानने की कोशिश तो करते हैं कि एक्चुअल में सच्चाई क्या है। तो बस इतनी सी कहानी है। अब अपने पिता को खोजना चाहता है कि कौन उसका बाप है। अब देखो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं आपको Alt Balaji वालों की अगर आइडियोलॉजी के बारे में बताऊं, इनके अकॉर्डिंग मॉडर्न क्या होता है, ये मॉडर्न तो छोड़ो यार, मॉडर्न बनने की मतलब वुमन, स्पेशली वुमन कैसे मॉडर्न बन सकती है, तो इसके अकॉर्डिंग हर औरत को शराब पीनी पड़ेगी, गैर मर्द के साथ अवैध संबंध रखने पड़ेंगे, यही इनके मॉडर्न बनने की परिभाषा है। इस पूरी इंटायर सीरीज के अंदर आप क्या देखने को मिलेगा, एक औरत जो है वो सारी दिन जो है वो दिन रात दारू पिएगी और जो है वो गैर मर्दों के साथ संबंध रखेगी। इस लिटरली इस पूरी सीरीज के अंदर यही दिखाया गया है। और मुझे लगता है कि जो इसके मेकर्स हैं शायद उन्होंने इस सीरीज को, इस कहानी लिखने से पहले, इसको बनाने से पहले उन्होंने एक पोर्न मूवी देखी होगी, तब जाके उनको एक ऐसा आइडिया होगा हाँ यार ऐसा कुछ बनाते हैं, और उन्होंने ये बना के रख दिया। कहानी में ना कोई सेंस है और इस वाहियात कहानी को और ज्यादा वाहियात बनाती है इसमें की गई परफॉर्मेंस। सच्ची यार मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यार परफॉर्मेंस कोई कर नहीं सकता, अच्छी नहीं कर सकता, बेशक कर सकता है, लेकिन उससे पहले जाकर सीखो यार एक्टिंग कैसे की जाती है। कोई यूट्यूब की वीडियो थोड़ा ना बन रही है यार, सीरीज है जिसको हम पैसे देकर एक सब्सक्रिप्शन खरीदते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चीज ऐसी थोड़ा ना देख रहे हैं, पैसे देकर कोई चीज कर रहे हैं तो ऑब्वियसली एक्सेप्ट करते हैं कि सामने वाला अच्छी एक्टिंग, अच्छी सीरियसनेस के साथ वो चीजें कर रहा होगा। लेकिन नहीं यार, इसमें एक्टिंग के नाम पर हगा गया है। और जो सुसु नाम का जो करेक्टर है यार, सच में वो स्टार्टिंग से ही अपने बस बालों को ठीक करने में लगा हुआ है, उसके बाल खराब ना हो जाएं, उसको मतलब को सीरियस नहीं ले रहा कि एक्टिंग कर रही है। और जो इसमें कबड्डी का एक सीन होता है उसके अंदर लड़कियां जो है आपस में जब कबड्डी कर रही होती है वो आई मेकअप लगाकर, मतलब आंखों के ऊपर मेकअप लगाकर वो कबड्डी कर रही है। तुम्हारा दिमाग क्या घास चरने गया था, ऐसे डायरेक्शन कर रहे हो यार, कुछ तो सोच समझ के कर लो। क्या बेच खाया था क्या तुमने अपना दिमाग? शायद बेचोगे कैसे, क्योंकि खाली दिमाग को कोई लेगा भी नहीं। अब देखो यार, ऐसा इसलिए बोलना पड़ रहा है क्योंकि इस सीरीज को देखा नहीं गया, इसको बल्कि झेला गया है यार। सच में एक सॉफ्ट फोन दिखाने की कोशिश की गई है, तो दिखाने की क्या कोशिश की गई है, इसको दिखाया ही गया है, जिसके अंदर सिर्फ लिटरली यार छोटी से छोटी बच्ची, यार वो कौन सी भी छोटी बच्ची हो, मतलब बुजुर्ग महिला हो, छोटी बच्ची से लेकर बुजुर्ग महिला तक, उनको क्या दिखाने की, कैसे रिप्रेजेंट किया गया है महिलाओं को, सिर्फ और सिर्फ दारू पिए, वो दारू पीने का ही एक कल्चर चला दिया गया है। और छोटी से छोटी बच्ची और बुजुर्ग महिला सिर्फ और सिर्फ गैर मर्दों के साथ अवैध संबंध रखेंगे, यही इनका कॉन्सेप्ट और यही इसके अंदर दिखाया है। अब कोई अगर इनसे पूछे कि यार ये लोग जो है वो टीनेजर्स को क्या दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, इससे लोग जो है वो अगर कोई देखे भी तो इससे क्या सीखने को उनको मिलेगा। अब तुम कहो कि क्या एंटरटेनमेंट इसमें मिलेगा? नहीं यार, इसमें कोई भी एंटरटेनमेंट नहीं है। अगर एक वुमन को सेक्स ऑब्जेक्टिव की तरह से यूज किया जाए तो वो एंटरटेनमेंट नहीं होता है। और अब आते हैं इसके प्रोपोगंडा के ऊपर। मुझे सच में कहूं यार, मुझे भारतीय हिंदी कंटेंट से अब नफरत सी होती जा रही है, और पहले भी थी, अब तो और ज्यादा होती जा रही है, क्योंकि ज्यादातर जो इनका कंटेंट बनता है उसके अंदर एक फेक प्रोपोगंडा ये चलाते ही चलाते हैं। या तो वो देश की आर्मी के खिलाफ लोगों के अंदर एक गलत धारणा पैदा करेंगे, उनके प्रति उनकी इज्जत लोगों के अंदर जो है वो आर्मी के प्रति जो इज्जत है वो कम करने की कोशिश करेंगे, या फिर वो किसी धर्म जाति विशेष को नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे। और सेम इसी के अंदर ऐसा हुआ है, माता के जगराता करने वाले एक इंसान को प्ले बॉय कहा गया और कहा गया है कि वो जो इंसान है उस शहर में उसके बच्चे जो है आधे से ज्यादा शहर के जो बच्चे हैं वो उसी के औलाद है। ये जो चीज देखी कि मतलब इससे जो लोगों को संदेश जाता है, कोई मैसेज भी मिलता है, कोई टीनेजर अगर ऐसा देखता भी है तो उसको फर्स्ट ऑफ ऑल कैसा लगेगा कि यार हाँ यार माता का जगराता करने वाला इंसान ऐसा हो सकता है, वो प्ले बॉय हो सकता है। अगर तुम्हें प्ले बॉय का कॉन्सेप्ट उसके अंदर घुसेड़ना ही था तो जरूरी थोड़ा था कि किसी धर्म या आस्था के साथ उस चीज को जोड़ा जाए।
इससे बहुत ज्यादा एक गलत मैसेज जाता ही जाता है लोगों के बीच में, वो उससे कुछ अलग अलग ही सीख लेते हैं यार। क्या हम भारतीय कंटेंट के थ्रू लोग, बच्चे जो हैं वो टीनेजर्स हैं, क्या उनको अच्छी शिक्षा नहीं दे सकते? क्या ये जरूरी है कि उनको बस मॉडर्न के नाम पर दारू पीना या सेक्स करना ही सिखाया जा रहा है? क्या उनको ये नहीं बताया सकता कि भारतीय संस्कृति कितनी महान है या उसकी वैल्यू करनी चाहिए? ये सब चीजें क्यों नहीं दिखा सकते? क्या उसमें दिखाने से क्या तुम ओल्ड फैशन लगोगे? सीरियसली कॉमेडी के नाम पर वुमेन को एक सेक्स ऑब्जेक्टिव के तरीके से यूज करना वो एक नंबर का आला दर्जे का वो घटिया काम है, उससे हंसी नहीं आती है यार। तुम क्या दिखा रहे हो? ऐसी चीजें दिखाकर तुम सब मतलब लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करने की कोशिश करो, क्योंकि इनके पास कहानी नहीं है तो सॉफ्ट पोर्न दिखा दो लोगों को। इनके पास एक्टिंग के नाम पर यार तुम उनको पहले एक्टिंग करना तो सिखा दो यार। ऐसी ऐसी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है, कोई एक्सप्रेशन नहीं है, किसी ने कोई सीरियस सीरियसली नहीं रखा है किसी काम को। इतनी घटिया वाहियात वो निब्बा निब्बी देखने को मिल रहे हैं यार। इस चीज के लिए नहीं सीरीज मतलब वो सब्सक्रिप्शन खरीदते हैं यार। क्या देखा यार, कुछ भी नहीं। इससे पहले वाली वो जो वीडियो बनाई थी जो क्या था कुली नंबर वन यार, उससे एक सर में दर्द हो गया था और ज्यादा सर में दर्द इस ये सीरीज ने कर दिया। और सच कह रहा हूं यार, ये 2020 खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है और इतनी घटिया घटिया चीजें देखनी पड़ रही हैं। मेरी तरफ से इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा zero out of zero star. और मैं किसी को भी रिकमेंडेड नहीं करने वाला इस घटिया वाहियात सीरीज को देखना, क्योंकि तुम्हें Alt Balaji के ऊपर एक नंबर का प्रोपेगेंडा, घटिया फेक प्रोपेगेंडा और हमारे भारतीय कल्चर या फिर हमारी भारतीय महिलाओं के खिलाफ कैसे उनका दिमाग है वो दिख, मतलब कितना गलत तरीके से उनको रिप्रेजेंट किया गया, ऐसे ही देखने को मिलेगा। तो मैं किसी को भी रिकमेंडेड नहीं करूंगा यार, ऐसी घटिया वाहियात चीज से दूर रहो। जिन्होंने नहीं देखी तो प्लीज हाथ जोड़ के विनती है तो तुम दूर ही रहना यार। कोई बहुत सी अच्छी अच्छी चीजें यार उनको जाके देखो। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।